कि विएनिंग के बार हैं विएनिंग होता गया है तो सबसे पेटे देखते हैं विएनिंग आईगा तो विएनिंग एक तरीकी की प्रोसेस होती है जो चाइल्ड को मोर कई तरीके का फूड को इंट्रोड़ूस कराया जाता है और विएनिग इसमें विएनिग जाता है जाता है जो चाइल्ड होता है उसको ब्रेष्ट फीडिंग मिलक के लावा अथर विएसमें आप फूड को प्रोड़ आप प्रोड को को प्रवाइड कर वाया जाता है इसमें और food that introduced in addition to breast milk that are called supplementary food जो supplementary food उसको provide कराया जाता है बच्चे को तो तीन तरीके का होता है supplementary food liquid, semi-solid supplement, liquid supplement, solid supplement, तो इसमें liquid supplement provide करवाया जाता है जो कि है milk हो गया, soup हो गया, fruit juices हो गया, यह सब provide करवाया जाता है अब बात करें principle of weaning, weaning के जो principle है, वो कौण कौण सिद्धान्त क्या किया है जो सबसे पहले देखते हैं इसमें, only one food should be introduced at a time यानि बच्चे को एक समय में एक ही food को provide करवाना है और दूसरा है small quantity of food should be given at beginning जो शुरूबात में सबसे पहले food को जो है small quantity में देना है, कम quantity में देना है तुसरा point देखते है, food should not be spicy, जो food है वो spicy नहीं होना चाहिए जाए जाए और hygiene and safety, hygiene and safety maintain रखना चाहिए अन्यूट्रेशनल वाइलिंस जो है वो भी maintain रखना चाहिए इस वीडियो में हमने principle of weaning देखा और weaning का इंट्रोडक्शन होता है कैसे provide किया जाता है क्यों provide यह जाता है वो उसके बारे में बात की और वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जाता है जाता है आपने दोस्तों के लिए धन्यवाद